Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Apotheosis सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जाओगोंग उस बर्डमैन की जो एनर्जी होती है उसे कलेक्ट कर रहा होता है एक तरीके से साउल क्रिस्टल्स को। इविल गॉड सोच रहा होता है तो अच्छा तुम साउल क्रिस्टल्स को पाना चाहते हो जल्दी से, तो एक ही तरीका है, और वो तरीका ये है कि तुम्हें यांग सोल को अच्छे तरीके से मास्टर करना पड़ेगा। तो एपिसोड नंबर 642 की स्टार्टिंग होती है। जाओगोंग काफी ज्यादा थक गया होता है एनर्जी को एक्सट्रैक्ट करने के बाद, और वो बोल रहा होता है कि मैं और नहीं कर सकता हूँ। वो जो बर्डमैन होता है वो वहीं पे बेहोश हो जाता है। वो थोड़ा सा साउल क्रिस्टल देता है और बोलता है कि सर मैं सिर्फ इतना निकाल सकता हूँ। इविल गॉड बोल रहा होता है क्या ये मर गया? जागोंग बोलता है नहीं, सिर्फ बेहोश हुआ है, इतना कम साउल एक्सट्रैक्शन की है मैंने कि इससे इसको इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। इविल गॉड बोल रहा होता है कि कितने ज़्यादा मैक्सिमम अमाउंट है जिसे तुम निकाल सकते हो। जागोंग बोल रहा होता है अगर इंसान की पूरी यांग सोल की बात करें तो मेरे क्लैन के कुछ लोगों ने पहले ऐसा किया भी है, पर मुझे सीक्रेट का पता नहीं है। इविल गॉड बोल रहा होता है अपने कल्टीवेशन मेथड को मुझे दोबारा बताओ। जागोंग बता रहा होता है कि जो मेरे ब्रदर था उसने मुझे हाथों के गेस्चर्स बताए थे, मतलब हाथ रखने कैसे हैं, कैसे बनाने हैं, मुझे पढ़ना क्या है। उसने मुझे ये बोला था कि मुझे अपनी जो थिंकिंग है उसे बदलना है अपने हार्ट के साथ, पर मैं अच्छे तरीके से समझ नहीं पाया कि उसका मतलब क्या था। लास्ट टाइम मैंने जब प्रैक्टिस किया था गॉड टेम्पल के बाद तो मेरे को थोड़ा सा पता लगा, और जिससे मैंने साउल क्रिस्टल्स पाया था। इविल गॉड बोल रहा होता है ये काफ़ी नहीं है, तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग काफ़ी ज़्यादा कम है, मैं कैसे पता लगा सकता हूँ। जागोंग बोल रहा होता है मुझे माफ़ कर दो सर, मैं अभी भी थोड़ा सा स्लो हूँ। इविल गॉड बोल रहा होता है हार्ट सोर्स जो होता है वो किसी के इंटेंशन से मूव करता है और तुम्हें अपनी थिंकिंग को दिल के साथ बदलना है। क्या ये किसी के अंदर की जो फीलिंग्स होती हैं, अंदर की जो इच्छाएं होती हैं, उससे उनका कोई लेना देना है क्या बातों का? जागोंग पूछ रहा होता है कि क्या हुआ। एविल गॉड बोल रहा होता है जागोंग यहीं पे रुको, मैं जल्दी वापस आऊंगा। फिर हमें एक घंटे के बाद का सीन दिखाया जाता है। कुछ डीमंस होते हैं वहाँ पे। एक डीमन बोल रहा होता है ये कैसा कचरा है फोर्थ हेवन। दूसरा बोल रहा होता है मैं तुम्हें पहले बोला था ना तुम यहाँ पे अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, चलो वापस इलेवेंथ हेवन में जाते हैं, हम युआन क्लैन की टेरिटरी में वहाँ पे पहुंच जाएंगे जहाँ पे तुम्हें चीजें मिल जाएंगी जो तुम्हें चाहिए। यहाँ पे आसपास देखने की कोई जरूरत नहीं है, चलो चलते हैं। फिर वो पीछे अपने दोस्त की तरफ देखता है और बोलता है कि कहाँ पे गया ये इंसान। उसे इविल गॉड ने बांध दिया होता है और वो वहीं पे पड़ा होता है। इविल गॉड बोल रहा होता है युआन क्लैन देखा देखा लग रहा है ना तुम्हें, ट्राई करो इसके ऊपर। जागोंग गुस्सा होता है काफी ज्यादा और वो काफी ज्यादा गुस्से से चैंट कर रहा होता है। उसे सारी बातें याद आ रही होती है कैसे कैसे युआन क्लैन ने इसके खुद के क्लैन के लोगों को मारा होता है और खत्म किया होता है। वैसे साउल एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रहा होता है। एविल गॉड सोच रहा होता है कि जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था, इच्छाओं को मतलब जो तुम्हारी थिंकिंग है उसे तुमने दिल के साथ बदलना है, और जितनी तुम्हारी खतरनाक इच्छा होगी उतनी ज्यादा खतरनाक स्ट्रेंथ होगी। जो रेड ग्लो है ये, इसकी शेप से मैं ये पता लगा सकता हूँ कि यांग सोल की पावर है खुद की यांग सोल की। तो इसका मतलब कि खुद की एनर्जी भी चाहिए, मतलब एक तरीके से डिटरमाइन करती है कि तुम कैसे दूसरे पर्सन की यांग सोल को निकाल सकते हो। और ये जो हैंड साइंस और जो ये पढ़ता है इनकांटेशंस, ये खुद की यांग सोल को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए है। इससे एडवांटेज मिलता है एब्जॉर्प्शन प्रोसेस के टाइम पे। अब मैं पूरी तरीके से समझ रहा हूँ कि इस टेक्निक के पीछे राज क्या है। जाओगोंग जो होता है वो एक बड़े साउल क्रिस्टल्स को निकाल देता है। इविल गॉड पूछता है क्या ये मर गया? जागोंग बोलता है कि यांग सोल अभी भी इनकम्प्लीट है इसकी, तो ये बोल सकते हैं कि हाँ कुछ हद तक ये मर ही गया है, अब ये जाग नहीं सकता दोबारा, पर अभी भी मैं पूरे तरीके से मास्टर नहीं कर पाया अपनी टेक्निक को। जो युआन क्लैन है वो पावरफुल है, मैं कभी कब उनसे बदला ले पाऊंगा। इविल गॉड उसके सर के ऊपर हाथ रख देता है और बोलता है कि तुमने काफी ज्यादा अच्छा किया है, इतने ज्यादा कम टाइम में तुम इतना अचीव कर पाए, ये भी काफी बड़ी बात है। और ऊपर से मुझे लगता है कि मेरे को पता लग गया कि कैसे यांग सोल को पूरे तरीके से एब्जॉर्ब करना है। जागोंग बोलता है क्या? अभी दो युआन क्लैन के जो लोग होते हैं वो वहाँ पे आ रहे होते हैं। एक बोल रहा होता है तुमने मेरे भाई के साथ क्या किया। इविल गॉड बोलता है कि मैं टेंशन ही ले रहा था एक तरीके से कि मेरे पास प्रैक्टिस करने के मटीरियल नहीं है, अब तुम खुद ब खुद मेरी तरफ आ रहे हो। वो जो युआन क्लैन के होते हैं वो बोल रहे होते हैं कि बकवास करना बंद करो। दूसरा बोल रहा होता है कि इसे खत्म कर देते हैं। वो अपनी स्वॉर्ड को निकालते हैं और इविल गॉड के ऊपर अटैक कर रहे होते हैं। इविल गॉड एक इंसान को मतलब एक उस मॉन्स्टर को काफी जोर से मारता है और दूसरे मॉन्स्टर के ऊपर अपना यांग सोल टेक्निक को यूज कर देता है। वो जो मॉन्स्टर होता है वो वहीं पे रुक जाता है। तभी दूसरा आ रहा होता है इविल गॉड की तरफ। तभी जाओगोंग उसे साउल जो विप होती है उसकी उससे बांध देता है। इविल गॉड साउल एक्सट्रैक्ट कर रहा होता है और लास्ट में पूरे तरीके से बोलता है कि मैं सारा अब्जॉर्ब कर लूंगा, और वो जो इंसान होता है वो पूरे तरीके से गायब हो जाता है, मतलब उसकी पूरी की पूरी यांग सोल ही कन्वर्ट हो जाती है साउल क्रिस्टल में। इविल गॉड बोलता है मतलब जाओगोंग बोलता है कि तुमने पूरा एब्जॉर्ब कर लिया। इविल गॉड बोल रहा होता है कि काम कर गया। दूसरा बोल रहा होता है युआन क्लैन का कि तुम कौन हो। इविल गॉड बोल रहा होता है तुम वर्दी नहीं जानने के। वो जो बर्डमैन होता है वो भी जाग जाता है और यहाँ देख के बोल रहा होता है कि ये कौन सी जगह है। वो इविल गॉड को दूसरे युआन क्लैन के मेंबर की भी युआन सोल को मतलब एब्जॉर्ब करते हुए देख के बोल रहा होता है कि ये सोल्स को एब्जॉर्ब कर रहा है, एक साउल को चुराने वाला डीमन वहां से गायब हो जाता है। जागोंग बोल रहा था सर वो बर्डमैन भाग गया। इविल गॉड बोल रहा था भूल जाओ इसे, एक ही मटेरियल तो खोया है, कुछ नहीं होता। वो उन दोनों जो होते हैं डीमंस उनकी साउल को एब्जॉर्ब कर लेता है और क्रिस्टल्स में कन्वर्ट कर लेता है। वो बोल रहा होता है कि देखो कितने ज्यादा बड़े हैं ये। जागोंग बोल रहा होता है कि सर तुमने कैसे मैनेज किया इसको पाने का। इविल गॉड बोल रहा होता है सिंपल है, तुम्हें अपनी खुद की यांग सोल को यूज करना है गाइड की तरह। जितनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग तुम्हारी यांग सोल होगी उतने ज्यादा कमजोर लोगों की तुम यांग सोल को अब्जॉर्ब कर पाओगे, और जो लिमिट है वो तुम्हारी विल के ऊपर होगी, जितनी तुम्हारी इच्छा होगी तुम उतना एब्जॉर्ब कर सकते हो। जागोंग बोलता है तुम्हारा कहने का क्या मतलब है इससे। इविल गॉड बोल रहा होता है तुम्हें युआन क्लैन से नफरत है ना, तो तुम उन्हें मारने के लिए तैयार होगे, पर अगर ऑर्डिनरी नॉन ह्यूमन रेस की बात करें जैसे बर्डमैन, तो तुम्हारे अंदर उतना ज़्यादा किलिंग इंटेंट नहीं था उनके लिए, तो नेचुरली तुमने कम अब्जॉर्ब किया। इच्छा की बात है, इच्छा कम थी तुम्हारी उसी मतलब बर्डमैन के टाइम पे, तो तुमने कम अब्जॉर्ब किया। दिली स्ट्रेंथ है और जो डिजायर है, इच्छा है तुम्हारी, वो सोर्स है। तुम और मैं डिफरेंट है, ये तुम मान सकते हो। जागोंग बोल रहा होता है मुझे लगता है मैं समझ गया हूँ सर, तुम कुछ ज़्यादा ही इनक्रेडिबल पर्सन और काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो। इविल गॉड बोल रहा होता है तुम्हें क्या लगता है मैं इतनी दूर कैसे पहुंचा हूँ आज तक? जो सीक्रेट है वो तीन वर्ड्स हैं, पहले तुम्हें देखना है, फिर सोचना है और उसके बाद एक्ट करना है कि मतलब करना क्या तुम्हें। जागोंग सोच रहा होता है तो इसे टैलेंट बोलते हैं। लॉर्ड को फॉलो करना बिल्कुल सही चॉइस थी मेरी।
इविल गॉड बोल रहा होता है कि इसको भी वेस्ट नहीं करते हैं, इसके ऊपर प्रैक्टिस करो। जागोंग बोलता है ठीक है। इविल गॉड ऐसे ऊपर देख के सोच रहा होता है कि वो मेरे को अदर शोर में मिला ही नहीं है, कौन से हेवन में वो पहुंच गया होगा, मैं ये सोच रहा हूँ। हमें दस दिन बाद इलेवेंथ हेवन का सीन दिखाया जाता है। जाओशांग और लूजंग वहाँ पे पहुंच जाते हैं। एक युवान क्लैन का मॉन्स्टर वहाँ पे आ रहा होता है और बोलता है कि तुम दोनों ह्यूमन इधर आओ, हमारे साथ चलो। लूजंग बोल रहा होता है तुम हमें बुला रहे हो, तुम क्या चाहते हो हमसे। जाओशांग बोल रही होती है कि युवान क्लैन है, अभी के लिए इनके साथ चलते हैं। जो पूरा का पूरा इलेवेंथ हेवन है इसे युवान क्लैन कंट्रोल करता है। जो भी दूसरी रेस इस जगह से गुजरती है उन्हें साउल पिल्स देने पड़ती हैं। लूजंग बोलता है इतनी खतरनाक डोमिनेंस है इनकी यहाँ पे, बड़े क्लैन मिलके रेजिस्ट करने की कोशिश क्यों नहीं करते, मतलब इनसे लड़ने वगैरह की कोशिश। तभी जो युवान क्लैन का इंसान होता है वो बोलता है कि जो असेंड करना चाहते हैं या फिर वापस जाना चाहते हैं वो लाइन लगाओ, और जो इलेवेंथ हेवन में रहना चाहते हैं वो राइट पे लाइन लगाओ। जाशांग बोलती है कि हम लेफ्ट पे लाइन लगाते हैं। वो बोल रही होती है कि जो ली युआन क्लैन है उनके पास अदर शोर की एक रेस का सपोर्ट है, तो सुपर पावर्स भी ज़्यादा लड़ाई नहीं करती इनसे। लूजंग पूछ रहा होता है कितने ज़्यादा साउल पिल चाहिए। जाशांग बोल रही होती है कि दस हज़ार, चाहे तुम असेंड कर रहे हो या फिर तुम रह रहे हो, प्राइस सेम ही है। लूजंग बोल रहा होता है ये चोरी नहीं है। हमें आधे घंटे के बाद का सीन दिखाया जाता है। जाशांग बोल रही होती है हम फाइनली पहुंच गए हैं। हमें एक लड़की दिखाई देती है जो कि बोल रही होती है मेरे पास सिर्फ आठ हजार साउल पिल्स हैं, क्या तुम मुझे प्लीज जाने दोगे। वो एक इंसानी लड़की होती है जिसका नाम लान क्वीन होता है। युआन क्लैन का जो इंसान होता है वो बोल रहा होता है अगर तुम्हारे पास साउल पिल्स नहीं है तो वहाँ पे जाओ और एज अ लेबरर की तरह काम करो, जल्दी जाओ। वो लड़की बोल रही होती है तो मैं टेंथ हेवन में वापस जाना चाहती हूँ। वो मॉन्स्टर बोल रहा होता है कि सेम है, दस हजार लगेंगे, अगर तुम्हारे पास नहीं है तो तुम्हें लेबर की तरह काम करना पड़ेगा। वो बोल रही होती है लड़की ठीक है ठीक है मैं काम करूंगी। लूजंग सोच रहा होता है ये तो यार सिर्फ ज्यादा यंग लग रही है। लूजंग वहाँ पे आ जाता है और बोलता है कि सिर्फ दो हजार कम है, मैं दे दूंगा। वो लड़की खुश होकर बोल रही होती है सच्ची में शुक्रिया यंग मास्टर, मैं तुम्हें वापस कर दूंगी। वो युवान क्लैन का इंसान बोल रहा होता है कि तुम किसी और के पैसे दे रहे हो, उसके लिए तुम्हें अलग प्राइस पे करना पड़ेगा, इसका दस टाइम ज्यादा हो जाएगा और तुम्हारा भी टेन टाइम ज्यादा। लूजंग बोल रहा होता है कि तुम इस तरीके से प्राइस बढ़ा रहे हो। वो इंसान बोल रहा होता है कि तुम क्या करोगे इसके लिए, ये पूरा एंसेस्टर ग्लोरी हेवन हमारे कंट्रोल के अंदर है, मैं प्राइस सेट करता हूँ जो मैं चाहता हूँ। वो लड़की बोल रही होती कि भूल जाओ मैं काम कर लूंगी, मैं तुम्हें इस चक्कर में नहीं डालना चाहती हूँ। लूजंग बोलते ठीक है टू हंड्रेड थाउजेंड मैं दूंगा। जाओशांग निकाल देती है और बोलती है लो तुम्हारे two hundred thousand soul pills. वो मॉन्स्टर बोलते हैं कि ठीक है ठीक है तुम जा सकते हो, मतलब उस लड़की के लिए बोल देता है वो। फिर जो युआन क्लैन का होता है वो बोल रहा होता है कि तुम्हें एक मिलियन पे करना पड़ेगा, वो जाओशांग को बोल रहा होता है क्योंकि तुमने सभी के लिए पैसा दिया है। वो लड़की हैरान होकर बोलती है क्या? जाओशांग बोलती है कि मेरे पास ज्यादा साउल पिल्स नहीं है, पर ये साउल क्रिस्टल्स काफी होंगे है ना। वो जो मॉन्स्टर होता है वो बोलता है हाँ ये काम कर जाएगा। ऐसे वो चले होते हैं। जाओशांग बोल रही होती है कि हम सिर्फ जा ही रहे हैं यहाँ से, तो ये सही होगा अगर हमसे लड़े ना। लूजंग बोल रहा होता है कि तुम जाओ ट्वेल्थ हेवन में और मेरा इंतजार करो। जाओशांग बोल रही होती है कि तुम कहाँ पे जा रहे हो, वेल आने वाला है फिजिकल फॉर्म के साथ क्या द्वारा। हमें fourth heaven one sky palace के टेम्पल का सीन दिखाया जाता है। बाकी लोग वहाँ पे भाग रहे होते हैं। लूजंग पूछ रहा होता है क्या हो रहा है यहाँ पे, बियर रेस द्वारा अटैक कर रही है। वो इंसान बोल रहा होता है मतलब एक तरीके से अपने डिफेंसेस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बोल रहा होता है बाकियों को। और फिर Luo Zhang की तरफ मुड़ के बोल रहा होता है कि लॉर्ड स्काईवॉकर तुम्हें पता नहीं होगा पर साउल स्टीलिंग डीमन है फोर्थ हेवन में। Luo Zhang बोल रहा होता है साउल स्टीलिंग डीमन। वो इंसान बोल रहा होता है कि मैंने सुना है काफी ज्यादा फॉरेन रेसेस हैं, उनकी साउल्स को चुरा लिया जा रहा है, उनसे एब्जॉर्ब कर लिया जा रहा है, मेथड को ज्यादा डरावना है, तो वरना स्काई पैलेस ने सिक्योरिटी बढ़ा दी है। Luo Zhang पूछ रहा होता है साउल डिवोवरिंग है? अदर शोर तो पूरी तरीके से अजीब चीजों से भरा हुआ है, तुम जा सकते हो। Luo Zhang सोच रहा होता है जाओशंग अभी मेरा इंतजार कर रही है, साउल स्टीलिंग डीमन के साथ मैं बाद में डील करूंगा। वेल इनकी मिलनी अभी भी बाद में होगी। फिर हमें इलेवेंथ हेवन का सीन दिखाया है, Luo Zhang वहाँ पहुंच जाता है। जो युआन क्लैन का इंसान होता है वो बोलता है ये तो फिजिकल बॉडी है। बाकी रेस के बोल रहे होते हैं क्या ये वो इंसान होगा जिसने बेयर रेस के टेम्पल तोड़े हैं, किसी को पता है किस तरीके के दिखता है? बाकी बोल रहे थे आवाज कम करो, इसे गुस्सा नहीं दिलाना है हमने। जो युआन क्लैन का होता है वो Luo Zhang से पूछ रहा होता है कि एक्सक्यूज मी क्या कर सकते हैं हम तुम्हारे लिए। Luo Zhang बोल रहा होता है मुझे एक बिलियन साउल पिल्स दो। वो बोल रहा होता है क्या तुम एक बिलियन साउल पिल्स चाहते हो? Luo Zhang बोलता है तुमने सुन लिया ना मेरी बात को, एक भी कम लोगे तुम, मतलब दोगे मुझे तो मैं तुम्हारी पूरी की पूरी टेरिटरी को खत्म कर दूंगा। वो युआन क्लैन का इंसान बोल रहा होता है तुम तुम्हारे पास फिजिकल बॉडी है तो इसका ये मतलब नहीं कि तुम इस तरीके की घमंडी बातें कर सकते हो। अपने सभी साथियों को उसको मारने के लिए बोल देता है। सो गाइस ये एपिसोड इतना था, अब नेक्स्ट लाता हूँ मैं कुछ दिनों में, तब तक के लिए वेट करो और इस वीडियो पे थाउजेंड लाइक्स कर दो। मिलते हैं आपसे कुछ दिनों में, बाय।